अस्लामलेकुम मैं हूँ ग्रीफेन और आप देख रहे हैं ग्रीफेन्स पॉर्ट्री ग्रीफेन्स पॉर्ट्री में आपको खुश्याम दे तो आज हम मुझूद हैं ब्रेटर फार्म के ओपत इसके ओपर हमने रेसेंटली जो बर्ड हम प्रोडक्शन पे आएंगे यह मैं आ दो हॉंचिती रहें तो इस वीडियो में हमने मील और जो फीमेल हैं रिसेंटली दो दिन पहले हमने mkse की हैं तो जो मेल हैं यह देखें कि इन की जो थम जो लिवत कर दे आधा जो अगर लाइट स्टीमुलेशन मेल को मिलता रहे तो मतलब गुजारा कर जाता लेकिन उसको भी नहीं मिलना चाहिए लेकिन अगर हम बात करें फीमेल की तो फीमेल को में में जो लाइट स्टीमुलेशन है वो नहीं देना चाहिए तो इसको हमने जो रेटिंग को दरहां थ्री ह उसे तर्टी तू यह 50% लक्स दी वही है यह फी मेल और जो मैल है उनके जो फीड है और जो चेंज है और उनकी फीडर है उनको डिफेंट फीड दे रहे हैं और यह ए अच्छी पीक प्रडक्शन हसले करने के लिए हमें इसको डिफेंट दे जाती है और यह फीमेल के बढ़त है जो आपको नज़र आ रहे हैं और जो मेल कि हैं वो दोसी साइड प्रमने रखे होए क्योंकि जब हम यह से Mix करेंगे तो यह जो मेल है फीमिल की नखाया और फीमिल जो मेल की फीमिल नागा यह क्योंकि जो फीड का डिफरेंट्स होता है और यह इसके इंदर हमने नेस्टर दिए होے हैं और यह रखते हैं तो यह तब इनकी होती है ऐटीन टू टूवबीक्स इस दौरान हम 10-3बिविक तरण हम तर्टी पर सनकी जो होते है इनको रख देते है और रिखने को रखने के दरान हम नीचे बादे प्रक эфф को हम उपन कर लेते हैं ताकि जो bird है वो वह विशर हो जाए ऊपर अंडे देने के लिए और इनके हमने डिफेंट पैन बनाए हुए इनके युनिफरम्टी को क्या से करते हैं और इनका वैक्सीन शेडियोल क्या है को मैंने पिछली वीडियो में बताया तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो है तो सब्सक्राइब खेंटी और आने वाली वीडियो के लिए बैल इकमपर क्लिक कीजिए और यह मेल इदर क्यों कठे होगी है इसके क्या वजह हो सकती है क्योंकि हमने फिरेसेंटली इंपे जो मेल इंट्रद्यूस करवाए हैं और जो मेल है हो दोसरे साइट पे आगे दे दरोज में पहले जाएंगे और यह नास्ति की जो हम अपना दर आ रहें नास्ति इसमें हमने उपर वाले पहले को ले और नीचे वाले जो नास्ति है उनको बात में खोले और इसकी जो light है वह हमने controlled है और इसको हमने जो रेरिक से हमने 10% ज्यदा इसकी light दी हुई है झाल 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 झाल